मीका भहुश्वक्ता की पुस्तक अध्याय दो हाई उन पर जो बिच्छोने पर पड़े हुए बुराईयों के उपाई की कलपना करते और दुष्ट कर्म की इच्छा रखते हैं बलवन्त होने के कारण भोर को दिन निकलते ही वे उसको पूरा करते हैं और वे खेतों का लालच करके उन्हें चीन लेते हैं और घरों का लालच करके उन्हें भी ले लेते हैं और उसके घराने समेथ पुरुष पर और उसके निजभाग समेथ किसी पुरुष पर अंधेर और अत्याचार करते हैं इस कारण यहोवा यो कहता है कि मैं इस कुल पर ऐसी विपत्ती डालने की कलपना करता हूँ जिसके नीचे से तुम अपनी गर्दन हटा न सकोगे ना अप विपत्ती का समय होगा उस समय यहा अत्यंत शोक का गीत दुरुष्टांत की रीती पर गाया जाएगा कि हम तो सर्वनाश हो गए वह मेरे लोगों के भाग को बिगारता है हाई वह उसे मुझसे कितनी ही दूर कर देता है वह हमारे खेत बलवा करने वाले को दे देता है इस कारन तेरा ऐसा कोई न होगा जो यहा की मंदली में चिठी डाल कर नापने की दूरी डाले बक्वासी कहा करते है कि बक्वास न करो इन बातों के लिए न कहा करो ऐसे लोगों में से अपतिष्ठा जाती न रहेगी हे याकुब के घराने क्या यह कहा जाए कि यहोवा का आत्मा अधिर हो गया है क्या ये काम उसी के किये हुए है क्या मेरे वचनों से उसका भला नहीं होता जो सिधाई से चलता है परन्तु कल की बात है कि मेरी प्रजा शत्रू बन कर मेरे विरुद्ध उठी है तुम शांत और भोले भाले राहियों के जो लड़ाई का विचार न करके नीधळक चल रहे है उनके तक कितन के तन से चादर छीन लेते हो मेरी प्रजा की स्त्रियों को तुम उनके सुकधामों से निकाल देते हो और उनके नन्हे बच्चों से तुम मेरी दीव हुई उत्तम वस्तुए सरवदा के लिए चीन लेते हो उठो चले जाओ क्योंकि यह तुमारा विश्रामस्थान नहीं है इसका कारण वह अशुधता है जो कठिन दुख के साथ तुमारा नाश करेगी यदि कोई जोटी आत्मा से चलता हुआ यह जोटी बात कहे कि मैं तुमसे नित्य दाखमधू और मदिरा का वचन सुनाता रहूँगा तो वही इन लोगों का भविश्वक्ता ठैरेगा हे याकूप मैं निश्चे तुम सभो को इकटा करूँगा मैं इसरायल के बचिहों को निश्चे इकटा करूँगा बासरा की भेडबक्रियों की नाई एक संग रखूँगा उस जुन्ड की नाई जो अच्छी चराय में हो वे मनुशों की बहुतायत के मारे कोला हल मचाएं उनके आगे आगे बाड़े का तोड़ने वाला गया है इसलिए वे भी उसे तोड़ रहे है और फाटक से होकर निकल जा रहे है उनका राजा उनके आगे आगे गया अर्थात यहोवा उनका सरदार और अगुवा है